Dream Astrology, सपने में दिखाई दे ये चीजें तो समझिए शुरू होने वाला है अच्छा टाइम। जिस प्रकार सोना एक स्वाभाविक क्रिया है, ठीक उसी प्रकार सोते समय सपनों का आना भी एक स्वाभाविक क्रिया है। लेकिन स्वप्न शास्त्र के अनुसार हर सपना हमारे भविष्य को लेकर कुछ न कुछ संदेश देता है। स्वप्न शास्त्र में कुछ सपने शुभ माने गए हैं तो कुछ अशुभ। चलिए जानते हैं कि सपने में देखी गई किन चीजों को शुभ माना जाता है। डॉट सपने में दिखने वाली शुभ चीजें। डॉट स्वप्न शास्त्र के अनुसार हर सपना देता है शुभ या अशुभ संकेत। सपने में दिखने वाली घटनाओं का भविष्य से होता है संबंध। सपने में इन चीजों को देखने का अर्थ है शुरू होने वाला है अच्छा टाइम। नई दिल्ली, अध्यात्म डेस्क। Dream Astrology, सपनों का भी एक शास्त्र होता है जिसे स्वप्न शास्त्र कहा जाता है। इसके अनुसार सपने में दिखने वाली वस्तुएं या घटनाएं व्यक्ति के भविष्य को लेकर कुछ न कुछ संदेश देती हैं। यह संदेश शुभ या अशुभ दोनों हो सकते हैं। आइए जानते हैं कि सपने में दिखने वाली ऐसी कौन सी चीजें हैं जिनके दिखने का अर्थ है कि आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है। जब दिखाई दे ये जानवर, सपने में हाथी देखने का अर्थ है कि आपको भविष्य में धन, ऐश्वर्य और सम्मान की प्राप्ति होने वाली है। वहीं सपने में मछली देखने या खुद को मछली को पकड़ते हुए देखने का अर्थ है कि माता लक्ष्मी आप पर मेहरबान होने वाली है। वहीं अगर आपको सपने में सांप दिखाई देता है तो यह इस बात की ओर इशारा करता है कि जल्दी ही आपके अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। बांसुरी देखने का अर्थ, भगवान श्री कृष्ण को बांसुरी अति प्रिय है। ऐसे में अगर आप सपने में खुद को बांसुरी बजाते हुए देखते हैं तो यह एक शुभ संकेत है, क्योंकि स्वप्न शास्त्र में इसका अर्थ है कि जीवन में खुशियां आने वाली है। वहीं दूसरी ओर सपने में कोई झरना देखना एक शुभ संकेत होता है। इस तरह का सपना देखने का अर्थ है कि व्यक्ति के जीवन में कुछ बड़ा और अच्छा परिवर्तन होने वाला है। डॉट शुभ है ये चीजें। सपने में खुद को ऊंची दीवार पर बैठे देखने का अर्थ है कि जीवन में आपको खूब सुख समृद्धि मिलने वाली है। वहीं अगर आप सपने में सर्कस देखते हैं तो यह इस बात की ओर इशारा करता है कि आपके जीवन में भौतिक सुख बढ़ने वाले हैं।